चलिए देखते हैं उत्तराखंड के इतिहास के अंतर्गत उत्तराखंड का परमार राजवंश test three, test series three. तो यहाँ पे हम कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है, मौलाराम ने फतेह शाह के लिए किस नाम का प्रयोग किया? तो मौलाराम ने फतेह शाह के लिए अपने साहित्य में एक नाम का प्रयोग किया, तो हमें देखना है वो नाम कौन सा है। अनुरागी, प्रजासुखदायक, प्रीतम शाह, अजात शत्रु। तो मौलाराम ने फतेह शाह को कहा प्रीतम शाह। अगला प्रश्न, सुलेमान सिको ने किस परमार की शरण ली थी? तो सुलेमान सिको जब औरंगजेब के चंगुल से भागकर उत्तराखंड आए तो उन्होंने किस परमार की शरण ली थी? अर्थात उस, उस समय परमार राजा कौन था? फतेहपति शाह, महीपति शाह, पृथ्वीपति शाह, श्याम शाह। तो सही आंसर है पृथ्वीपति शाह। पृथ्वीपति शाह ने सुलेमान सिको को शरण दी थी। 1703 में दुधौली का युद्ध किस किस के मध्य हुआ? तो 1703 में जो दुधौली का युद्ध हुआ वो किस किस के मध्य हुआ? फतेह शाह और रुद्रचंद्र, बलभद्र शाह और ज्ञानचंद सेकंड, फतेह शाह और ज्ञानचंद, फतेह शाह और ज्ञानचंद सेकंड। तो इसका सही आंसर है फतेह शाह और ज्ञानचंद सेकंड। अगला प्रश्न, गढ़वाल का नाना फडणवीस किसे कहा जाता है? तो जो नाना फडणवीस थे तो मराठा राज्य में थे, लेकिन गढ़वाल का नाना फडणवीस क्योंकि ये कूटनीतिज्ञ थे, मंत्री थे मराठा राज्य में, तो ऐसा ही एक मंत्री जो परमार राज्य में था वो कौन था? माधव सिंह भंडारी, बनवारी दास, मेधाकर शर्मा, पुरिया नैथानी। तो पुरिया नैथानी को कहा गया है गढ़वाल का नाना फडणवीस। पुरिया नैथानी औरंगजेब के दरबार में भी गए थे और जजिया कर को समाप्त करने की इन्होंने बात कही थी वहाँ पे। रानी कर्णावती किसकी संरक्षिका थी? तो इन राजाओं में से किसकी संरक्षिका रानी कर्णावती थी? फतेहपति शाह, महीपति शाह, पृथ्वीपति शाह, ललित शाह। तो रानी कर्णावती पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका थी। अगला प्रश्न, फतेह प्रकाश और फतेह भूषण ग्रंथों की रचना किसने की? तो मतीराम, रतन कवि, शंकर देव और भरत कवि में से रतन कवि ने फतेह प्रकाश और फतेह भूषण ग्रंथों की रचना की जो फतेह शाह पर लिखे गए थे। अगला प्रश्न, रोटी सूची प्रथा किस परमार ने शुरू की? तो एक प्रथा थी ये रोटी सूची प्रथा, तो इसको शुरू करने वाला राजा था श्याम शाह, महीपति शाह, मान शाह, अजयपाल। तो सही उत्तर होगा महीपति शाह। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा एक महीपति शाह का सेनापति नहीं था? तो इन चारों में से एक ऐसा है जो सेनापति नहीं था, बाकी तीन सेनापति थे। बीरबल नेगी, बनवारी दास, लोधी रिखोला, माधो सिंह भंडारी। तो बनवारी दास, लोधी रिखोला और माधो सिंह भंडारी तो ललिता महीपति शाह के सेनापति थे, तो बीरबल नेगी जो है वो नहीं थे। अगला प्रश्न, पृथ्वीपति शाह और सिरमौर के शासक मंधाता प्रकाश के मध्य 1650 में कौन सी संधि हुई थी? तो बाड़ाहाट की संधि, राजपुर की संधि, हटकोटी की संधि और पोंटा साहिब की संधि। तो इन सभी संधियों में से हटकोली की संधि हुई थी 1650 में पृथ्वीपति शाह और सिरमौर के शासक मंधाता प्रकाश के मध्य। इस संधि के द्वारा इन्होंने देहरादून को दोनों राज्यों की सीमा स्वीकार किया था।
अगला प्रश्न, रामायण प्रदीप किसकी रचना है? तो एक पुस्तक जो लिखी गई परमारों पर, रामायण प्रदीप तो ये रचना है भरत कवि शंकरदेव मेधाकर शर्मा और मतीराम। तो यह है मेधाकर शर्मा की रचना। मेधाकर शर्मा प्रदीप शाह के राजकवि थे। किस मुगल सूबेदार को रानी कर्णावती के समक्ष अपमान झेलना पड़ा? तो एक ऐसा मुगल सूबेदार था जिसने गढ़वाल पर आक्रमण किया और हार का सामना देख हार का सामना किया और रानी कर्णावती ने उन्हें अपमानित किया था। तो ये हमारे सूबेदार थे नवाजत खान। इसीलिए कहते हैं कि रानी कर्णावती ने इनके और इनके सैनिकों के नाक कान काट दिए थे। अजवेरो नामक यात्री किसके समय श्रीनगर आया? महिपति शाह, अजयपाल, श्याम शाह, मान शाह। तो सही उत्तर है महिपति शाह। अजवेरो नामक एक यात्री महिपति शाह के समय श्रीनगर आया था। अगला प्रश्न, गढ़वाल की ताराबाई किसे कहा जाता है? रानी दुर्गावती, जिया रानी, रानी कर्णावती, तीलू रौतेली। तो रानी कर्णावती को कहा जाता है गढ़वाल की ताराबाई। अगला प्रश्न, गुरु राम राय किस परमार के समय गढ़वाल आए थे? तो किस परमार शासक के समय गुरु राम राय गढ़वाल आए? तो ऑप्शन है ललित शाह, श्याम शाह, पृथ्वीपति शाह, फतेहपति शाह। तो फतेहपति शाह के समय गुरु राम राय गढ़वाल आए थे। किस शासक के काल को गढ़वाल का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो हमने कल एक प्रश्न देखा था कि किस शासक के काल को वास्तुकला का स्वर्ण काल कहा जाता है गढ़वाल में, तो वो तो थे हमारे श्याम शाह। पर अब देखते हैं गढ़वाल का स्वर्ण काल, पृथ्वीपति शाह, मान शाह, श्याम शाह, फतेहपति शाह। तो ये कहा जाता है <clears throat> Garhwal का स्वर्ण काल फतेहपति शाह के काल को। और अगर सबसे ज़्यादा आक्रमण झेलने वाला शासक कहा जाए तो वो भी है फतेहपति शाह। मौलाराम को संरक्षण देने वाला पहला परमार था। देखिए मौलाराम को कुल चार परमार राजाओं ने संरक्षण दिया था, उनमें से पहला कौन था? तो मान शाह, प्रदीप शाह, महिपति शाह, श्याम शाह। तो प्रदीप शाह ने सर्वप्रथम मौलाराम को संरक्षण दिया था। किस परमार की सभा में नवरत्न थे? तो एक परमार राजा ऐसे भी थे जिसकी सभा में नवरत्न थे, जैसे अकबर की सभा में नवरत्न थे। तो मान शाह, पृथ्वीपति शाह, फतेहपति शाह, अजयपाल। तो फतेहपति शाह के दरबार में थे नवरत्न। सही आंसर होगा फतेहपति शाह। अगला प्रश्न, किस परमार ने रवाई क्षेत्र की ओर ध्यान देते हुए राजगढ़ी में किला बनवाया? तो रवाई जो क्षेत्र है उत्तरकाशी का, वहाँ राजगढ़ी नामक किले का निर्माण किया था किसने? तो पृथ्वीपति शाह, अजयपाल, फतेहपति शाह, श्याम शाह। तो सही उत्तर होगा पृथ्वीपति शाह। रामचंद्र कंडियाल ने किस ग्रंथ की रचना की? तो एक कवि हैं रामचंद्र कंडियाल, इन्होंने किस ग्रंथ की रचना की? तो फतेह का फतेह शाह कर्ण, फतेह शाह यशो वर्णन, फतेह प्रकाश और फिर आ गया फतेह प्रकाश। तो सही आंसर है फतेह यशो वर्मन की रचना की थी रामचंद्र कंडियाल ने। अगला प्रश्न, कल्याण चंद्र चतुर्थ की सहायता करने वाला परमार कौन सा था? तो किस शासक ने कल्याण चंद्र चतुर्थ की सहायता की थी? तो श्याम शाह, ललित शाह, फतेहपति शाह, प्रदीप शाह। तो कटेहरों के आक्रमण के दौरान प्रदीप शाह ने सहायता की थी चंद्र राजा कल्याण चंद्र चतुर्थ की। तो ये था आज हमारा परमार वंश के कुछ प्रश्न और उनके उत्तर।
Four.